सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को सभी वीवीपैट पर्चियों की जांच की मांग वाली याचिका को खारिज कर दिया है। कोर्ट ने याचिका को गैर जरूरी बताते हुए कहा कि हम ऐसी याचिकाओं को बार-बार सुनकर समय बर्बाद नहीं करना चाहते। लोग अपने प्रतिनिधियों को चुन रहे हैं और हम इनके बीच में नहीं आ सकते। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमें इस मामले में दखल अंदाजी नहीं करनी है। मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई का कहना है कि एक ही मामले की बार-बार सुनवाई क्यों की जाए। चेन्नई के टेक फॉर ऑल ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी, जिसके बाद तकनीकी तौर पर वीवीपैट से जुड़ी ईवीएम ठीक नहीं होने की बात कही गई थी इस याचिका के जरिए। और याचिका में ईवीएम मशीनों में गड़बड़ी का हवाला देते हुए कोर्ट ने सभी ईवीएम का वीवीपैट से मिलान करने की मांग की थी। और इस महीने 7 मई को सुप्रीम कोर्ट ने ईवीएम और वीवीपैट की पर्चियों के मिलान वाली विपक्ष की याचिका खारिज कर दी है। इसके लिए कुल 21 विपक्षी दल याचिका दायर उनकी तरफ से की गई थी। ये दल चाहते थे कि चुनाव आयोग 50 फीसदी वीवीपैट पर्चियों के ईवीएम से मिलान का आदेश दे। तो आपको बता दें, 7 मई को भी जो है याचिका खारिज की गई थी, जो विपक्षी दलों की ओर से दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट में। और वीवीपैट पर्चियों का ये मामला है जहां पर विपक्ष की ये मांग थी कि गड़बड़ी जो है ईवीएम के जरिए की जाती है, इसलिए ईवीएम और वीवीपैट की जो पर्ची निकलती है इन दोनों का मिलान किया जाए ताकि निष्पक्षता की जांच हो सके कि आखिरकार क्यों सवाल उठाए जाते हैं विपक्ष की ओर से और विपक्ष के सवालों का जवाब उन्हें मिल सके। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट में ये याचिका दायर की गई थी, लेकिन इस याचिका को 7 मई को ही सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया था और 50 फीसदी पर्चियों के मिलान की बात विपक्ष कह रहा था, लेकिन बावजूद इसके सुप्रीम कोर्ट ने ये इजाजत नहीं दी थी।